हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? तो आज की वीडियो जो है वो सेमेस्टर फोर, सॉरी सेमेस्टर फोर का है मैंने, सेमेस्टर टू, और जो न्यू सिलेबस है एनईपी के स्टूडेंट के लिए है। और स्पेशली इसमें दो सब्जेक्ट्स जो कि कोर सब्जेक्ट्स हैं, चाहे बच्चा ऑनर्स का हो, चाहे बच्चा प्रोग्राम का हो, चाहे रेगुलर कॉरेस्पॉन्डेंस किसी का भी हो। और वो दो कोर सब्जेक्ट्स कौन से हैं? यहाँ पे दो कोर सब्जेक्ट्स हैं आपके, कॉर्पोरेट, corporate account और एक कंपनी लॉ। और ये दोनों कहीं ना कहीं आपस में कुछ पार्ट, कुछ हद तक चैप्टर में ये कनेक्टेड होते हैं। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि पढ़ भी रहे हैं और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको मतलब नहीं पढ़ रहे या फर्क ही नहीं पड़ रहा, देख लेंगे जो होगा सो होगा। तो मैं उन बच्चों को वार्न करना चाहता हूं कि सर अगर आप corporate account में अगर पास नहीं हुए तो मैं कहता हूं अपने सीनियर से एक बार पूछ लीजिएगा कि क्या हाल होता है। corporate account एक बहुत छोटा सा सिलेबस नहीं है, एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट नहीं है। तो मैं हर बच्चों को बोलूंगा अभी आपके पास अगर हम टेंटेटिवली देखें तो ये मंथ खत्म हो गया, यानी पंद्रह दिन बचे हैं, ऑलमोस्ट फिफ्टीन डेज। और जो पंद्रह दिन बचे हुए हैं, इन पंद्रह दिन में ही आपको सारा सिलेबस करना है जिन्होंने पढ़ना स्टार्ट नहीं किया, और जिन्होंने पढ़ना स्टार्ट भी कर दिया उनको रिवीजन करना है इन दिनों में, करेक्ट। तो अगर आप पास नहीं होते हैं तो आप नेक्स्ट सेमेस्टर में तो पहुंच जाएंगे, लेकिन ये आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा आगे सेमेस्टर फोर में और आगे सेमेस्टर सिक्स में। तो बड़ी सिंपल सी बात है सर, corporate account और कंपनी लॉ की बात करते हैं। तो आज मैं दोनों सब्जेक्ट्स के ऊपर डिस्कस करूंगा कि इसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट एरिया है जिसे आपको पढ़ के जाना चाहिए, ठीक है ना। सिर्फ इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करें, हर एक यूनिट वाइज करूंगा। यूनिट नंबर वन में चैप्टर है हमारा शेयर कैपिटल, शॉर्ट फॉर्म में लिखूंगा, बोल रहा हूं समझ में आ जाएगा। नंबर दो है आपका रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर। नंबर तीन है हमारा बायबैक। नंबर चार है आपका बोनस, और नंबर पांच है आपका अंडरराइटर, नंबर छह है आपका ईसोप, नंबर सात है आपका डिबेंचर और नंबर आठ है आपका रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर। तो सर ये आठ चैप्टर ना यूनिट वन के अंदर ही है, आप इन बातों को समझिए बच्चों का। और यूनिट वन जो है ना वो स्पेसिफिक ट्वेंटी मार्क्स का डिजाइन किया हुआ है। बच्चा अगर यूनिट नंबर वन उठा लेता है तो मेरे हिसाब से पंद्रह दिन भी कम पड़ जाएंगे ये सारे चैप्टर को करने में, और मैं जानता हूं कि महीना भी कम पड़ सकता है। तो अब राइट नाउ आपको ना कुछ सेलेक्टिव अप्रोच अपनाना चाहिए। अगर मैं यूनिट वन में से बोलूं बच्चों को करने का जिन्होंने कुछ नहीं किया, जिन्होंने सब कुछ कर रखा है उनके लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, जिन्होंने सब कुछ पढ़ा हुआ है उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जिस स्टूडेंट ने अभी कुछ भी नहीं पढ़ाई किया या फिर थोड़ा सा पढ़ाई कर रखा है उन बच्चों को कहूंगा कि यूनिट नंबर वन में से क्या-क्या टॉपिक्स कर लेना है। आप सबसे पहले अगर कुछ नहीं पढ़ा हुआ अभी तो उनके लिए ये तीनों आपस में कनेक्टेड है, एक तो इसको करिए, अंडरराइटर कर लीजिए, बहुत आसान सा टॉपिक है, ठीक है। ये टॉपिक इसमें से आपको करके जाने चाहिए क्योंकि इसमें और इस पोर्शन में कई बार चॉइस आ जाता है, और जो मैं यहाँ पे बता रहा हूं एज पर प्रोबेबिलिटी है। मेरी कोशिश तो यही है बच्चा सभी सारा करके जाए, लेकिन अभी इतना सारा करना पॉसिबल नहीं है, उसके हिसाब से बता रहा हूं मैं। और जिन बच्चों ने ऑलरेडी ये कर रखा है तो भैया ये आप ये भी कर लीजिए। इसमें से चांसेस है प्रोबेबिलिटी के 15 मार्क्स के क्वेश्चंस बनेंगे और इसमें से भी आने के चांसेस है। सॉरी ये दो चैप्टर है बेसिकली, ठीक है ना, ये करके जाइए। सर शेयर कैपिटल वाला ना आप लास्ट मोमेंट पे अटेम्प्ट करिए क्योंकि ये बिल्कुल एग्जैक्टली ट्वेल्थ वाला है, इसमें कोई ऐसा चेंजेस है ही नहीं, एग्जैक्टली ट्वेल्थ वाला मैं कहूंगा, ठीक है। आप इस बात का ध्यान रखिएगा शेयर कैपिटल वाले में। डिबेंचर और रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर, मैं एक वीडियो और भी लाऊंगा कि चैप्टर वाइज कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं उसके अकॉर्डिंगली, ठीक है ना। तो मैं अभी सिर्फ चैप्टर बता रहा हूं जो कि एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है। सर यूनिट नंबर टू, इसके अंदर है फाइनल अकाउंट।
इसके अंदर है कैश फ्लो स्टेटमेंट, इसके अंदर है रेशो। सर ये यूनिट तो करना ही करना है। फाइनल अकाउंट कंपनी का है, कैश फ्लो और रेशो आपका ट्वेल्थ में जो किया था थोड़ा सा एक्स्ट्रा है, एक ये करना है आपको। सर फाइनल अकाउंट वाले जो बच्चे चैप्टर करते हैं ना, तो स्टार्टिंग में आपको एक चीज ध्यान रखना है, मैं पहले से कह के चल रहा हूं, तीन से तीन घंटे की क्लास होगी ना, अगर आपने तीन घंटे देखी है क्लास मेरी फाइनल अकाउंट की, तीन घंटे रजिस्टर पे लिख के फिर देखना, तीन घंटे तक बोर लगेगा आप, तीन घंटे के बाद आपको टॉपिक दिमाग में जाना चालू हो जाएगा। और एक क्वेश्चन बड़ा ही सिंपल, और एक बार आपने कर लिया ना तो एग्जाम में मैं गारंटीड बोलता हूं सबसे पहले आप फाइनल अकाउंट उठाओगे। कैश फ्लो स्टेटमेंट वही ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग, फाइनेंसिंग और रेशो एनालिसिस दिया हुआ है, आ भी सकता है, मे बी नहीं भी आ सकता। मैंने टेन ईयर में आप जाके देखिएगा, टेन ईयर के मंदिर मैंने कुछ सवाल रेशो के विद फॉर्मूले डाल रखे हैं, उतने प्रैक्टिस कर लीजिए, इनफ रहेगा। सर यूनिट नंबर थ्री क्या है? यूनिट नंबर थ्री के अंदर ना हमारा एक है हमारा वैल्यूएशन शेयर, दूसरा है वैल्यूएशन गुडविल और तीसरा है value added in financial statement. मैं इस यूनिट को कहूंगा बिल्कुल भी मत छोड़िएगा, ये 20 नंबर का यूनिट है सर, ये 20 नंबर का। और इन चैप्टर को देखेंगे ना तो वैल्यूएशन ऑफ गुडविल लगभग लगभग ट्वेल्थ क्लास के बेस पे है। अगर मैं कह रहा हूं कि लगभग लगभग ट्वेल्थ क्लास के बेसिस पे है तो इसका मतलब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप पूरा चैप्टर छोड़ दें, सोचे ट्वेल्थ वाला कर ही लेंगे एग्जाम में। बहुत कुछ चेंजेस भी है तो आपको करके जाना है, मतलब बेस ट्वेल्थ का उठेगा उसके आगे है। तो इन चैप्टर को, इस यूनिट को भी बिल्कुल स्किप ना करें, और मैं इसमें से एक भी चैप्टर स्किप करने की सलाह नहीं दूंगा। इसमें मैंने कहा ये कर सकते हैं, ये कर सकते हैं, और ये वाला मैंने हटा दिया है जिसके ऊपर टिक किया, ठीक है। सर बायबैक, बोनस और रिडम्पशन तीनों एक ही बार में खत्म हो जाएगा, तीनों को अलग-अलग करने की कोई आवश्यकता पड़ेगी नहीं, और ये दोनों अलग-अलग करना पड़ सकता है। ये वन डे में खत्म हो जाएगा सर, और ये भी वन डे में खत्म हो सकता है, और ये तीनों चैप्टर चाहो तो दो दिन में खत्म कर सकते हो। यानी इस अगर यूनिट का टारगेट लेना तो आप चार दिन के अंदर ये वाला यूनिट अच्छे से कंप्लीट कर सकते हो, बशर्ते आप वहां पे पढ़ने के लिए बैठो। यूनिट नंबर थ्री की बात करें, यूनिट नंबर थ्री के अंदर आपके ये सारे यूनिट दे रखे हैं। आप सर इस वाले यूनिट को और प्लस इसके अंदर ए एस ट्वेंटी और ऐड कर दो, इसमें से भी क्वेश्चंस आएगा।
तो इन सभी यूनिट को अगर आप ऐड कर दें तो ये maximum to maximum sir two days में खत्म किया जा सकता है, अगर आप करने की कोशिश करो। वीडियोस यूट्यूब पे अवेलेबल है, प्लेलिस्ट मैंने बनवा दिया है। जो बच्चे एप्लीकेशन में है, एप्लीकेशन में भी सब पे स्टार मार्क हो चुका है। स्टार मार्क वाले वीडियो आप कर सकते हो, जैसे कि शेयर कैपिटल में अगर 20 वीडियो है तो उसमें से स्टार मार्क करके मैंने 15-16 कर दिए हैं। जो इंपॉर्टेंट टॉपिक से रिलेटेड है वो कर दिया है मैंने, वो कर सकते हो, दोनों के लिए है। यूनिट नंबर 4 सर, इसके अंदर दो चैप्टर है, रिकंस्ट्रक्शन और एमेलगमेशन, और इन दोनों में एग्जामिनर का ज्यादा से ज्यादा चांसेस होता है कि चॉइस देते हैं। तो मैं सबसे पहले रिकमेंडेशन, जिन बच्चों का अकाउंट्स वीक है वो पहले इस टॉपिक को कवर कर लें, 100%। बहुत आसान चैप्टर है। जब मैंने बैच स्टार्ट किया था तो मैंने एक दो चैप्टर के बाद ही रिकंस्ट्रक्शन करा दिया था और बच्चे पहली क्लास में सीख गए थे कि सर रिकंस्ट्रक्शन का एक्चुअल कॉन्सेप्ट क्या है, कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। उसके बाद लास्ट में आप एमलगमेशन उठाइए, ये चैप्टर हमेशा लास्ट में रखिएगा। थोड़ा सा इसमें ट्रिकी पॉइंट्स होता है परचेज कंसिडरेशन वगैरह निकालना, otherwise so okay. Unit number 5, ये आपका थ्योरी है और थोड़ा सा कुछ आपको लॉ से रिलेटेड है ये, जिसके अंदर एनुअल रिटर्न फाइल करने के क्या प्रोसीजर है, सीएसआर क्या है, इसके टर्म्स वगैरह। तो ये यूनिट ना तो मैंने अभी लाइव क्लास में बच्चों को कराया है ना, आज से ये यूनिट स्टार्ट कर दूंगा मैं, और जैसे स्टार्ट होगा ज्यादा नहीं, 1 से 2 दिन लगना है, खत्म हो जाएगा। बेसिकली थियोरेटिकल है। तो ये सारा का सारा अगर मैं लेके चलूँ ना, और इस चैप्टर को, इस वाले को पता है करने में कितना टाइम लगा, 2 डेज, ओनली 2 डेज। तो आप ध्यान से देखिए, 4 दिन और 4 के बाद इसको करने में 2 6 दिन, 6 मान लेते हैं इसको आप 3 दिन में निपटा देते हो, 6 3 9 दिन, बाकी समय इसमें लगा दो जो भी है, तो आराम से सिलेबस को खत्म किया जा सकता है। एक वीडियो में हर एक चैप्टर, यूनिट के चैप्टर और उसके टॉपिक वाइज भी बना दूंगा कि इस यूनिट में ये चैप्टर्स हैं, इसमें से ये टॉपिक होता है और जिसपे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है ना सर। दूसरे साइड लॉ, कंपनी लॉ, तो मैं कंपनी लॉ के मैंने 5 से 6 चैप्टर करा दिए हैं लाइव क्लास के अंदर, और मेरी कोशिश है एक चैप्टर को 1 से सवा घंटा में खत्म कर दें। मैं पूरी कंपनी लॉ कहता हूं, अगर आप अच्छे से करने बैठते हैं तो 15 घंटे के अंदर, 15 आवर के अंदर पूरा कंपनी लॉ खत्म किया जा सकता है।
खत्म करने का मतलब पंद्रह घंटे में पूरे कंपनी लॉ के अंदर क्या कंटेंट है, किसमें क्या पूछा जाएगा, तो कैसे जवाब देना है, किसका क्या आंसर होगा, ये पता कर सकते हो। लेकिन प्रैक्टिस के लिए आपको करना पड़ेगा, क्योंकि जैसे मैंने पूछा what is the meaning of company, आपको पता है meaning of company is registered under companies act उसे कहते हैं, और इसके ऑब्जेक्टिव या फिर इसके कैरेक्टर्स की बात करूं तो वो भी जानते हो, कॉमन सील होना चाहिए, ट्रांसफरेबिलिटी है, ये सारी चीज। लेकिन उसके लिए केस लॉज और लिखने पड़ेंगे, तो इसको मैं पंद्रह घंटे में पूरा खत्म तो करा दूंगा, लेकिन लिखने का और टेस्ट की प्रैक्टिस करें। तो मैंने इन दोनों का, वैसे तो एप्लीकेशन पे जो बच्चे लाइव हैं इन दोनों के टेस्ट स्टार्ट कर दिए हैं। यूट्यूब के ऊपर भी मैं टेस्ट लेके आऊंगा, जो बच्चे देखेंगे मैं कम्युनिटी पोस्ट में डाल दूंगा टेस्ट, और उस टेस्ट को आप अटेम्प्ट करिए। तो ये पूरा का पूरा हमारा हो जाता है एक कंपनी लॉ का पोर्शन, एक corporate account का पोर्शन, ठीक है। कंपनी लॉ और corporate account दोनों अलग-अलग पेपर है, एक जैसा पेपर नहीं है। कुछ बच्चे अगर कंफ्यूज हो जाएं कि सर क्या दोनों एक ही सब्जेक्ट है, नहीं, दोनों अलग-अलग सब्जेक्ट है, दो कोर सब्जेक्ट है ये। इसकी वीडियो भी मैंने यूट्यूब पे डालना भी स्टार्ट कर दिया है, और एप्लीकेशन पे मैं जैसे ही मेरे नोट्स तैयार हो रहे हैं, मैं एक दिन में दो-दो चैप्टर खत्म करा रहा हूँ। मेरा टारगेट है कि भैया आपके जल्दी से जल्दी कंपनी लॉ का खत्म कर दें, ठीक है। आप इन सभी चैप्टर्स को कर लीजिए, मैंने हर एक क्वेश्चंस करा दिए हैं इन चैप्टर के, टेन ईयर के करा दिए हैं, बुक्स के भी करवा दिए हैं, मतलब पेपर उससे बाहर नहीं आ सकता, बशर्ते आपको पढ़ना होगा। तो टेंटेटिवली मैंने चैप्टर्स बता दिए हैं सर। यूनिट वन में से सिर्फ ये तैयार करिए, यूनिट टू में से चलिए आप रेशो एक बार को छोड़ सकते हैं, पहले इन दोनों को करिए। यूनिट थ्री में से ये तीनों कर लीजिए, बेहद आसान चैप्टर। यूनिट फोर में से रिकंस्ट्रक्शन कर लीजिए। अकाउंट ए एस ट्वेंटी आप देखिएगा, मैंने अभी वीडियो पता नहीं, I don't know कि टीम ने डाली या नहीं डाली, लेकिन बहुत इजी तरीके से एक दिन में बच्चों ने बोला कि सर ये तो ऐसे ही हो जाएगा और क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इसके अलावा कुछ ए एस और भी ए एस सेवनटीन और ए एस नाइनटीन जो कि वन डे का है वो भी करवा दिया जाएगा। यूट्यूब के ऊपर मैं, और वैसे नॉर्मल बच्चे हैं उनके लिए मैं वन शॉट वीडियो भी लेके आऊंगा। जो मेरे से बैच में पढ़ रहे हैं उनकी तो लाइव क्लास हो रही है। आज भी एक न्यू चैप्टर स्टार्ट होने वाला है, टीटीएस, उनकी लाइव क्लास चलती है सेवन टू नाइन। आज भी एक न्यू चैप्टर स्टार्ट होगा। जो बच्चे कहते हैं कि सर हमें लाइव क्लास के अंदर एप्लीकेशन, देखिए यूट्यूब पे सब कुछ पड़ा हुआ है, मैं ये नहीं कह रहा कि आप ज्वाइन होइए। जो बच्चे कहते हैं कि लाइव क्लास के अंदर सर हमें ज्वाइन होना है और डाउट सेशन वगैरह हमारे हो जाए तो थोड़ा काम बन जाएगा, उनको बोला हुआ है मैंने कि अकाउंट्स और प्लस लॉ दोनों सब्जेक्ट आप फाइव फोर्टी नाइन रुपीज में ले सकते हैं। दोनों सब्जेक्ट, ये मंथली नहीं है, ये पूरे कोर्स का फी है, जिसमें लाइव है, डाउट है, सारी चीजें हैं आपके, ठीक है ना। तो होपफुली आपको हेल्प मिला होगा। मैं एक ही मैसेज और एक ही बात कहना चाहूंगा आप सभी स्टूडेंट से कि please don't waste your time. अगर आपने अभी से पहले जितना भी टाइम खराब कर दिया है उस टाइम को बिल्कुल भी ध्यान में ना रखें और आप टाइम बर्बाद ना करें बिल्कुल भी। अब जो पंद्रह दिन है उस पंद्रह दिन के अंदर आप फोकस्ड होके पढ़िए। जॉब कर रहे हैं क्विट द जॉब, कुछ भी कर रहे हैं एक्स्ट्रा एक्टिविटी क्विट करिए, computer course, English course, language जो भी है व्हाटएवर, अभी थोड़ी पंद्रह दिन के लिए साइड करिए और सिर्फ इसके ऊपर फोकस्ड करिए आप। तो मेरे मैं होपफुली आपको समझ में आया होगा और अच्छा लगे अगर मेरे वीडियो से आपको वैल्यू मिलती है, मेरे वीडियो से आपको बेनिफिट होता है, तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और दोस्तों के अंदर शेयर करिए। Thank you so much. मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, चैप्टर वाइज और टॉपिक वाइज लेके आऊंगा।